गुड मॉर्निंग, कैसे हो बेटा? क्लास चल रहा है आप लोगों का, पढ़ाई चल रहा है? क्लास बोल रहे हैं, क्लास तो अभी खैर कम ही जाना। हाँ, अगर स्कूल में आपका प्री बोर्ड का परीक्षा हो रहा है तो परीक्षा मस्ट देना, क्योंकि बहुत से स्कूल में क्या होता है कि स्कूल के रिजल्ट बनाना रहता है तो तीन चार प्री बोर्ड लेता है। तो प्री बोर्ड में जो क्वेश्चन रहता है तुम्हारा एकदम वो सीबीएसई का जो पैटर्न है उसके आधार पर रहता है, इसलिए परीक्षा देना भले ही आवे या ना आवे। ये हमने आपको बताया था, इससे पहले हमने तुमको बताया था मल्टीपल क्वेश्चन किस टाइप से क्वेश्चन को सोल्व करना, उसमें हम कुछ सब्जेक्टिव टाइप भी बताए थे और हमने ये वादा किया था कि एक स्लाइड जो है, एक क्लास हम तुमको सिर्फ सब्जेक्टिव क्वेश्चन को कैसे आप लिखोगे उसके बारे में हम बताएंगे। तो ये एक हम मैंने क्वेश्चन सेट बनाया और ये इसमें मोस्टली जो क्वेश्चन है वो आपका वीवीआई है। तो अब जैसे तुम्हारा ये short answer question होता है, long answer question होता है, फिर आपका Case-based क्वेश्चन है। आप शॉर्ट में देखोगे दो तरह का रहता है, एक दो नंबर का क्वेश्चन रहता है और एक तीन नंबर का। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में तुम्हारा पांच नंबर का क्वेश्चन रहता है और वो केस स्टडी जो है वो चार नंबर का रहता है। तो केस स्टडी में देखोगे मोस्टली क्या होता है, क्वेश्चन टैग किए रहता है, एक दे देगा और उसमें दो तीन चार क्वेश्चन टैग मारता है। तो आप कैसे आंसर लिखोगे वो आज हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले दो नंबर का क्वेश्चन, और देखोगे आपका वो इंस्ट्रक्शन में दिया रहता है कि दो नंबर का क्वेश्चन में कितना वर्ड होना चाहिए, वर्ड लिमिट दिया रहता है थर्टी टू फिफ्टी वर्ड्स। अगर ये this that since ये अगर आप लगाओगे तो आपका तो क्या होगा, आंसर लंबा हो जाएगा। होना क्या चाहिए कि उस क्वेश्चन का कोई ना कोई पॉइंट, मेन जो आंसर है वो आंसर उस एग्जामिनर को कितनी जल्दी आप दिखा देते हो, आपके सेहत के लिए अच्छा रहेगा। समझ रहे हो मेरी बात? तो थोड़ा सा हम आपको क्वेश्चन भी बताएंगे और उसका कैसे आप आंसर लिखोगे वो भी हम कोशिश किए हैं आपको बताने के लिए। ठीक है, शुरू करें? इजाजत है? कोई दिक्कत है तो बोलो। कृतिका, सोहेल, क्या दिक्कत है बेटा बोलो, बढ़े आगे चलो।
ये देखो वेरी short answer question है, ये 2 मार्क्स का रहता है और इसमें तुम्हारा कितना क्वेश्चन रहता है, 6 क्वेश्चन रहता है। अब ध्यान से देखना, हम शुरू से आपको बता रहे हैं, जब भी हम, अ, 10 के बोर्ड का प्रिपरेशन आपको बताते हैं तो हम बार-बार बोलते हैं कि 2 नंबर का क्वेश्चन है, या तो 2 पॉइंट होगा या तो 4 पॉइंट होगा। यानी मैक्सिमम अगर लाइन जो यूज करते हो वो 4 लाइन से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और सीबीएसई में तुम्हारा मार्क्स जो होता है वो हाफ से कम नहीं होता है, ठीक है। तो हाफ हाफ अगर 4 पॉइंट देते हो तो हाफ हाफ करके आपका 2 पुर जाता है। अब जरा सा देखो हम कैसे लिखे हैं आपको। देखो एक क्वेश्चन दिए हुआ है कि name the reproductive and non repo, यहां पर देखो नॉन रिप्रोडक्टिव हो जाएगा, यही छूट जाता है, non reproductive parts of the Rhizopus, माने राइजोफस पढ़े हो आपका, ये फंजाई के केस में होता है, आपके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में देखोगे राइजोफस का चर्चा किए हुआ है। तो उसमें कौन सा पार्ट जो है रिप्रोडक्टिव होता है, कौन सा पार्ट नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होता है। अब देखो उसका, अब उसके बाद दूसरा उसमें टैग लगाया, how are the spores protected till they begin to grow, क्योंकि ये स्पोर कहाँ हो रहा है, स्पोरेंजिया में। तो स्पोरेंजिया से वो स्पोर कब ग्रो करता है, तो जब मैंने जब तक मॉइस्ट प्लेस नहीं मिलेगा तो वो स्पोर तो क्या होता है, वो कवर्ड रहता है तुम्हारा वाल से, हार्ड वॉल से कवर्ड रहता है। जैसे वो मॉइस्ट मॉइस्चर के कांटेक्ट में जाता है तो क्या होता है, वो धीरे धीरे डिसॉल्व होता है और वो स्पोर क्या होता है, ग्रो करना शुरू कर देता है और एक न्यू प्लांट बनाता है। अब देखो इसका आंसर हम कैसे लिखे हैं, देख लो। जैसे पहला पार्ट का देखो, नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट्स, बस इतने लिखना है। क्या है, हाइफी, ये आपको हाफ नंबर है। ये देखो रिप्रोडक्टिव पार्ट्स स्पोरेंजिया, उसी में स्पोर रहता है तुम्हारा, ये हाफ नंबर है। अब देखो दूसरा पार्ट इसका कहता है how are the spores protected till they begin to grow. क्या होता है, कवर्ड बाय थिक वॉल, और वो क्या होता है, स्पोरेंजिया जो है वो कवर्ड रहता है। जैसे ये सपोज करो ये स्पोरेंजिया और इसी में इस तरीके से ये स्पोर रहता है, ये क्या है, स्पोर है, और यही है इसका थिक वॉल। तो जैसे ये थिक वॉल मॉइस्चर के कांटेक्ट में आता है तो धीरे धीरे डिसॉल्व होता है, तब ये स्पोर क्या होता है, ग्रो करके एक न्यू प्लांट बनाता है। तो आपको सिर्फ क्वेश्चन क्या पूछा था, how are the spores protected till they begin to grow. तो प्रोटेक्शन कैसे मिलता है, Covered by the thick wall, बस इतने आंसर, और ये एक नंबर का है। इस तरीके से देखो आपको दो नंबर टोटल। अब जैसे इस साइड फ्रैक्शन का नंबर लिखा, ये टोटल जोड़ के यहां पर आपको क्या करेगा, टू मार्क्स दे दिया। दूसरा क्वेश्चन देखो क्या कहता है, salts are formed by the neutralization reaction between an acid and base. अब कहता है complete the following table by filling the missing data. अब जैसे देख लो ये सीरीज वन टू है, नेम ऑफ द साल्ट है, फार्मूला है, पेरेंट बेस है और पेरेंट एसिड है। अब जैसे देखो साल्ट का नाम दिया अमोनियम क्लोराइड, अब इसका फार्मूला होगा N H four C L. यहां ध्यान से देखना ये कैसे लिखाएगा, ये फोर नीचे आ जाएगा फोर सी एल। अब यहां पर देख लो कौन सा बेस होगा और कौन सा एसिड होगा वो आपको लिखना है। उसी तरीके से देखो कॉपर सल्फेट है, अब यहां पर इसका फार्मूला क्या होगा, केमिकल फार्मूला, बेस यहां दे दिया कॉपर हाइड्रोक्साइड, एसिड क्या होगा। अब देखो इसका आंसर क्या लिखा है, पहला का देखो ये पेरेंट बेस देखो क्या होगा, अमोनियम हाइड्रोक्साइड NH4OH, ये फोर नीचे हो जाएगा बेटा, ध्यान से देखो मेरी बात समझ लो। और पेरेंट एसिड क्या हो जाएगा, hydrochloric acid HCl, half half marks, half यहां देगा हाफ वहां, देखो हाफ हाफ कलर करके टोटल दो हो गया। फिर दूसरे में आ जाओ, देखो कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला क्या होगा, CuSO4, और यहां पे देख लो दूसरा क्या हो जाएगा तुम्हारा, sulphuric acid H2SO4 base हो जाएगा हाफ हाफ। तो ये टोटल देखो, फिर यहां पर क्या करेगा आपको आंसर पे दो नंबर दे देगा। तो जब भी आप देखो इधर एक चौथाई ऐसे छोड़े रहते हो, इधर भी रहना चाहिए। तो जनरली क्या होता है, ये फ्रैक्शन मार्क्स इसी के सामने लिखता है और यहां टोटल करके जोड़ देता है। आंसर इस साइड लिखना है, ए एन एस क्वेश्चन का किताब जैसे ए एन एस है तो यहां पर वन लिख दोगे और ये इस साइड लिखाएगा। आया समझ में? अब दूसरा देखो, what is the advantage of having a four chambered heart in birds and mammals. Transportation में आप पढ़े हो, फोर चैम्बर्ड का क्या एडवांटेज होता है, उसी में देखोगे एक क्वेश्चन डबल सर्कुलेशन, जिसे देखोगे फिश में क्या होता है मोनो सर्कुलेशन, सिर्फ उसमें प्योर ब्लड आता है हार्ट में, और वो उसमें रिस्पिरेटरी ऑर्गन गिल होता है, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड डायरेक्टली गिल पे जाता है और वहां ऑक्सीजनेशन होके वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड हार्ट में ऑरिकल और वेंट्रिकल के थ्रू वो पूरे बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। फ्रॉग में देखोगे क्या होता है तुम्हारा हार्ट जो होता है थ्री चैम्बर्ड होता है, ऑरिकल तो दो भाग में रहता है लेकिन वेंट्रिकल एक ही भाग में रहता है।
लेकिन जैसे ही आप बर्ड्स और मैमल में जाओगे, रेप्टाइल में भी देखोगे थ्री चैम्बर्ड होता है, एक्सेप्शन एक होता है क्रोकोडाइल, लेकिन बर्ड्स और मैमल में जाओगे तो हार्ट क्या होता है, कंप्लीटली फोर चैम्बर्ड होता है, दो ऑरिकल, दो नीचे वेंट्रिकल। तो आप देखोगे एक साइड क्या होता है प्योर ब्लड, दूसरे साइड इंप्योर ब्लड। उसी प्योर ब्लड को क्या बोलते हो, ऑक्सीजनेटेड ब्लड, और इंप्योर ब्लड को बोलते हो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। अब यहां पर क्वेश्चन ये उठता है कि ये मैमल्स और बर्ड्स में क्यों ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सेपरेट होता है, फ्रॉग के केस में क्यों नहीं होता है। तो इसके आधार पे क्या किया है, एनिमल को जो है दो भाग में बांटा है। एक होता है तुम्हारा कोल्ड ब्लडेड एनिमल। तो कोल्ड ब्लडेड एनिमल वैसे एनिमल को बोला जाता है जिसका बॉडी टेम्परेचर जो है वेरी करता है according to the temperature of the environment. Warm blooded जो एनिमल होता है तो उसका बॉडी टेम्परेचर क्या होता है, कांस्टेंट होता है, they does not depends upon the temperature of the environment. तो उस कांस्टेंट टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए क्या चाहिए, continue supply of the energy चाहिए। और continue supply of the energy के लिए क्या होगा, एनर्जी कहां से आता है, रिस्पायरेशन से। रिस्पायरेशन में क्या चाहिए, ऑक्सीजन। तो क्या होगा, sufficient supply of the oxygen होना चाहिए। तो अगर सपोज करो मिक्सिंग ऑफ ब्लड हो जाता है प्योर और इंप्योर ब्लड का, तो ऑक्सीजन का क्वाइंट कंसंट्रेशन क्या होगा, कम हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हो? तो यही यहां पर क्वेश्चन तुम्हारा पूछा है कि वो क्या एडवांटेज होता है। देखो कि उसमें एक क्वेश्चन ये है, why oxygenated and deoxygenated blood is separated. तो उसका रीजन दिए हुआ है उसमें कि वार्म ब्लडेड को क्या चाहिए, एनिमल को continue supply of the energy, यानी sufficient supply of the oxygen चाहिए। आप वार्म ब्लडेड एनिमल है वो काम करे न करे, लेकिन बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए उसको कंटिन्यू सप्लाई ऑफ एनर्जी चाहिए। और कंटिन्यू सप्लाई ऑफ एनर्जी के लिए क्या चाहिए, sufficient supply of the oxygen. Therefore oxygenated and deoxygenated blood are separated. तो यही चीज यहां पूछा है, देख लो एडवांटेज हैविंग फोर, देखो क्या कहता है, prevent oxygenated and deoxygenated blood from the mixing. Four chamber हो जाता है और left auricle, left ventricle, right auricle, right ventricle, एक तरफ प्योर ब्लड, एक तरफ इंप्योर ब्लड रहता है। दूसरा देखो, allow highly efficient supply of the oxygenated blood to all parts of the body. तीसरा देखो कहता है this is useful in animals with high energy needs such as warm blooded animal. और वार्म ब्लडेड बोले तो क्या बोलो? Birds and mammals. बाकी जो है तुम्हारा फिश हो, फ्रॉग हो, समटाइम कुछ रेप्टाइल्स भी एक एक्सेप्शन है क्रोकोडाइल का, ये सब क्या होता है? कोल्ड ब्लडेड होता है, उसका बॉडी टेम्परेचर अपने आप चेंज होता रहता है according to the change in the temperature of the environment. लेकिन हम लोगों का जो है बॉडी टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, पढ़े हो 37 डिग्री सी नॉर्मल है आपका। तो इस कांस्टेंट बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए उसको क्या चाहिए? Complete supply of the energy. और complete supply of the energy के लिए क्या चाहिए? Sufficient supply of the oxygen. आपके बॉडी को जितना ऑक्सीजन मिलेगा क्या होगा, वो ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स उतना ज्यादा टूटेगा, तो जितना ज्यादा ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स टूटेगा तो आपके बॉडी को उतना एटीपी मिलेगा, जितना एटीपी मिलेगा उतना एनर्जी आप यूज करो। ठीक है, तो इस तरीके से देखो आंसर लिखना है आपको, 1 2 3 नहीं देना है। देखो इस तरीके से या तो पॉइंट बना के या ये हाइफन देके इस तरीके से आंसर लिखना है। इसमें देख लो ये हाफ मार्क्स का है, ये एक मेन पॉइंट इसका यही है और ये हाफ मार्क्स का है। इस तरीके से आपका क्या हो जाता है, 2 नंबर का क्वेश्चन। समझ में आ रहा है? आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चौथा क्वेश्चन आपका है, क्या कहता है देख लो, give reason for the following. कहता है red traffic signal can be seen from a very long distance. ये आपका फिजिक्स का सवाल है। रेड कलर सब आदमी पढ़े हो, क्या होता है, विवगौरा आप पढ़े हो, ब्लू कलर का वेवलेंथ सबसे कम होता है, तो जिसका वेवलेंथ जितना कम होगा उसमें स्कैटरिंग पावर ज्यादा होगा, इसीलिए क्या होता है स्काई आपको ब्लू नजर आता है। क्यों, क्या होता है, ब्लू का वेवलेंथ कम होता है जिसके चलते वो ऊपर ही स्कैटर्ड हो जाता है, तो वही लाइट आपके आंख पे आता है, इसलिए आपको स्काई ब्लू नजर आता है। अब रेड सिग्नल देख लो ट्रैफिक पे, तो इसका वेवलेंथ क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है, तो दूर से ही दिखाई दे दोगे। और सबसे बड़ी चीज क्या है, वेवलेंथ ज्यादा है तो स्कैटरिंग इसका बहुत कम होता है। तो देखो यही आंसर, देखो क्या कहता है, red traffic signal can be seen from a very long distance. Answer देखो क्या देता है, देखो ए का रेड कलर क्या होता है, highest wavelength and least scattered. ध्यान से देखना, हाफ मार्क्स यहां देगा, हाफ मार्क्स यहां देगा।
हालांकि इसका अगर आंसर लिखना चाहिए था तुमको तो ये पॉइंट दिए ना, अब ये नीचे देते यहां पर लिस्ट स्कैटरिंग, तब यहां पर हाफ हाफ करके इधर आता है। दूसरा देखो क्या कहता है, star appear to be slightly higher than their actual position. ये भी क्वेश्चन आपका इंपोर्ट बहुत अच्छी है, ये 3 नंबर में पूछ सकता है डायग्राम के साथ। आप जो स्टार देखते हो एक्चुअली क्या होता है, वो एक्चुअल पोजीशन नहीं है उसका, वो एपरेंट पोजीशन है। क्या होता है, जैसे सपोज करो ये अर्थ है, यहां ध्यान से देखो, और मान लो ये स्टार है, कलर दिखाई दे रहा है, अरे अब देख लो क्या होता है, ये जो एटमॉस्फेयर है ये आउटर स्पेस हो गया। अब यहां से लाइट चलती है, देख लो ये जो एटमॉस्फेयर का जो लेयर देखते हो तो ऊपर क्या होता है, डेंसर होता है, जैसे जैसे नीचे आओगे रेयरर होते चला जाता है, यानी denser rarer denser rarer denser rarer, नीचे आ जाओगे तो रेयरर होता है। आप पढ़े हो कि when the light travel from denser to rarer medium, तो क्या होता है, they bend towards the normal. तो अब ये जो लाइट है देख लो, ये यहां से ये लाइट चलेगी, देख लो क्या होगा, थोड़ा सा ये बैंड करेगा, फिर देखो ये बैंड करेगा। अब ये आपके आंख पे लाइट आवेगा, तो आप जो देखोगे तो ये तो ऐसे देखोगे ना, तो यहां आपको दिखाई देगा, क्योंकि बैंड करके आया ना, तो जिस डायरेक्शन में आपके आंख में आवेगा उसका इमेज उसी डायरेक्शन में बनेगा। तो कभी-कभी ये हो गया एक्चुअल पोजीशन, ये भी कलर सही नहीं है गुरु, क्या हुआ देख लो, ये एक्चुअल हो गया पोजीशन, ये क्या हो गया इसका एपरेंट पोजीशन। देखो क्या आंसर आप लिखो, क्योंकि एक नंबर का क्वेश्चन है तो क्या लिखो, देखो ऑप्टिकल डेंसिटी, वो, वो जो लाइट में जो देखते हो जो डेंसिटी होता है, तो जनरली डेंसिटी कैसे डिफाइन करते हो, मास बटा वॉल्यूम। थोड़ा सा अगर लाइट में आओगे तो लाइट के लिए जो डेंसिटी होता है वो number of the particle by volume होता है।
तो जितना ज्यादा पार्टिकल होगा क्या होगा, वो उतना ज्यादा डेंसर मीडियम, क्योंकि जितना ज्यादा पार्टिकल होगा लाइट उतना पार्टिकल से टकराएगा ना, तो उसका वेलोसिटी क्या होगा, धीरे धीरे घटेगा ना बेटा। तो देखो क्या कहता है, optically density of atmospheric layer is more, so the light travelling from a space to the atmosphere. क्योंकि ऊपर वाला में क्या होता है, डेंसर होता है, जैसे जैसे नीचे आओगे वो रेयर। तो यहां पर क्या होता है, denser rarer denser rarer denser rarer, इस तरीके से लेयर को कंपेरिजन करो। अब ये मान लो ये लेयर अगर डेंसर है तो ये हो गया रेयरर, अब फिर इसके कम तो ये डेंसर हो जाएगा, फिर ये रेयरर, इस तरीके से लाइट होता है। तो देखो क्या कहता है, light bend towards the normal and thus its position appear slightly raised. Half marks, half marks, ऊपर हाफ हाफ आया था, दो मार्क्स आपका हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, write the balanced chemical equation for the reaction that is prevented by storing potassium metal under the kerosene. Metal non metal में पढ़े हो, याद करो क्या पढ़े हो, हाईली रिएक्टिव जो मेटल होता है, जैसे सोडियम हो गया, पोटासियम हो गया, तो क्या करते हो, उसको किरासन ऑयल में रखते हो। क्यों? क्योंकि वो विगरसली क्या होता है, एयर से रिएक्ट करता है और वो मेटल ऑक्साइड बनाता है। यहां पर देखो कैसे तुमसे क्वेश्चन पूछा है। तो अब ये कहता है write the balance chemical equation, माने पोटासियम का। तो देख लो ये पोटासियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करे, देखो टू के टी ओ, ये टू यहां नीचे लिख देना बेटा। तो देख लो यहां पर, अब उसको बैलेंस कर दो। हमने बैलेंस में आपको बताया हूं कि जब भी अगर आपको इसे ये के टू ओ जो माने पोटासियम ऑक्साइड जो बनता है, तो इसका फार्मूला देखो, सबसे बड़ी चीज फार्मूला भी आना चाहिए। देखो के का होता है वैलेंसी वन, ओ का होता है टू, उल्टा सीधा करो तो देखो के टू ओ हो गया, ये पोटासियम ऑक्साइड का लिख दिए। अब यहां पर देखो क्या होगा, जब के टू ओ करोगे तो ऑक्सीजन दो है तो इसको यहां दो किए, तो अब ये हो गया चार, इसलिए यहां पर क्या किए फोर कर दिए, ये एक नंबर इसमें आया। अब उसके बाद कहता है identify the type of chemical reaction that is prevented. कौन सा केमिकल रिएक्शन है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। देखो ना इसके कंपैरिजन में क्या है, ये कॉम्प्लेक्स बना, simpler molecules combine together to form the complex molecules, या इस ऑक्सीडेशन रिएक्शन, ऑक्सीजन का एडिशन हुआ इसलिए therefore it is also known as oxidation reaction. एक नंबर तुमको यहां दे दिया, टोटल कितना हो गया, ये दो नंबर।
दूसरा देखो क्वेश्चन क्या कहता है, imagine a current carrying circular loop of wire on the plane of your answer sheet, the magnetic field inside the loop is into the plane of the paper. तो कहता है कि what must be the direction of the current in the loop, state the rule used here. ये लूप समझ पढ़े हो आपका, एक होता है करंट कैरिंग स्ट्रेट कंडक्टर और एक लूप में, ये इस तरीके से लूप में, ये लूप हो गया आपका। अब यहां पर देखो तो ये करंट का डायरेक्शन सपोज करो ये है, तो यहां पर क्या होगा, यहां पर क्या होगा और यहां पर क्या होगा। तो इसके लिए तो ये स्ट्रेट हो गया ना, ये भी है, तो देखो रिवर्स हो रहा है। यहां पर क्या हो जाता है, सेंटर में ये पैरेलल हो जाता है डायरेक्शन। तो यहां पर क्वेश्चन क्या पूछा देखो, imagine a current carrying circular loop of wire on the plane of your answer sheet, the magnetic field inside the loop is into the plane of the paper, तो what must be the direction of the current in the loop, state the rule. क्या होगा, क्लॉकवाइज होगा तुम्हारा डायरेक्शन। दूसरा यहां पर रूल कैसे निकालोगे, ये राइट हैंड। तो अब यहां पर बहुत बच्चा क्या करता है, जैसे एक क्वेश्चन देखो यहां पर दिया है, state the rule used here. बहुत लड़का क्या करेगा, वो जो रूल है उसका नाम लिख देगा, उसको एक्सप्लेन कर देता। क्या फायदा है, आपसे क्या पूछा है, only write the rule used here. कौन सा रूल यूज किए हो, तो राइट हैंड थंब रूल, बस इतने लिखना है, एक एक नंबर आ गया। तो ये दो नंबर का क्वेश्चन इस तरीके से आपको लिखना है बेटा। अब आ जाओ short answer question जो तीन मार्क्स का आता है। तो देखो क्या कहता है, state any three reason to justify the use of contraceptive methods. ये तुम्हारा रिप्रोडक्शन चैप्टर से है, हाउ और ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस, जिसमें बर्थ कंट्रोल आपको पढ़ना है। पूछता ही है क्वेश्चन, या तो मेथड ऑफ बर्थ कंट्रोल पूछ देगा या घुमा के थोड़ा से पूछ देगा कि उस मेथड का क्या रीजन है, उससे क्या बेनिफिट है। तो देख लो, कोई भी कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज करते हो, कॉन्ट्रासेप्टिव का मतलब क्या हो, प्रोटेक्टिव लेयर जो यूज करते हो, जिससे प्रोटेक्शन माने फर्टिलाइज नहीं होता है, स्पर्म और ओवा का मिलन नहीं होता है। पहला देखो क्या करता है, प्रिवेंट अनवांटेड प्रेगनेंसी। क्या होगा, जब स्पर्म ओवा मिलबे नहीं करेगा तो क्या होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा तो प्रेगनेंसी नहीं होगा। दूसरा देखो क्या करता है, to control population and birth rate. Automatic क्या हुआ, जब फर्टिलाइजेशन ही नहीं हुआ तो पॉपुलेशन तो साइज ऑफ पॉपुलेशन भी कंट्रोल किया और उस, उसके चलते क्या हुआ, बर्थ रेट भी कंट्रोल हो गया। और तीसरा रीजन क्या होता है, इस कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज करने से, ये कॉन्ट्रासेप्टिव भी कई तरह से होता है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव जो मेडिसिन के रूप में लेते हो, या फिजिकल कॉन्ट्रासेप्टिव होता है जिसे कॉन्डम वोडम यूज करते हो। सबसे बड़ा क्या होता है, कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड यूज करने से आप एसटीडी से प्रिवेंट होते हो, कुछ डिजीज क्या होता है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज होता है, तो अगर कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड आप अप्लाई करते हो तो इससे आप सेव हो सकते हो। अब यहां पर थ्री रीजन ही पूछा है तो आप आंसर भी थ्री ही रीजन दोगे। ये देखो नेक्स्ट क्या दिया है, to prevent the transfer of sexually transmitted disease. Simple way में भी लिख सकते थे, प्रिवेंट एसटीडी भी लिख सकते थे, तीन नंबर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या करता है, if two plants having round and green seed are crossed, identify the percentage of the following with respect to the F1 generation. अब यहां पर थोड़ा सा ध्यान दोगे, अब देखो राउंड और ग्रीन सीड है तुम्हारा, यानी राउंड देखो ये आर आर, ये डोमिनेंट होता है और उसका कलर जो है ग्रीन है। तो देखो ये जी, ये छोटका जी जो दे दिया ये क्या हो गया, रिसेसिव हो गया। अब ये एफ वन जनरेशन देख लो कैसे अथी करोगे। अब इसको क्रॉस कराते हो तो देखो क्या होगा, गैमीट देखो कैसे बनाओगे, आर जी आर जी देख लो, यहां भी सेम बनेगा, आर जी आर जी देख लो, कॉम्बिनेशन दोगे ना गैमीट का, गैमीट प्योर होता है। अब फर्टिलाइजेशन कराओ, देख लो तो ये इससे करेगा, ये इससे करेगा, ये इससे करेगा, ये इससे करेगा। तो ध्यान से देखो क्या हो जाता है, आर आर जी देख लो, दूसरा देखो क्या होगा, ये देखो ये देखो आर जी, ये ठीक है, ये देखो आर जी और यहां देखो, ये देखो यही रेशियो आया। ध्यान से देखो, आप देखो क्वेश्चन क्या पूछा, देखो ये gamete having both the round and green seeds. ध्यान से देखो ना क्या होगा, ये भी ग्रीन देख लो, ये भी ग्रीन है, ये भी ग्रीन है, ये भी ग्रीन है, ये देख लो यहां पर वेरी कर जा रहा है, क्या होगा 50% हो जाएगा तुम्हारा having round and green seed. ठीक है, दूसरा देखो offspring having the same genotype as the parent, देख लो क्या हो गया, सेम ये है पेरेंट का, तो देखो ये दो है तो 50% सेम टाइप हो गया। फिर पूछ रहा offspring having the same phenotype as the parent, यानी थ्री इज टू वन, ये देखो ये फिनोटाइप चेंज हो जाएगा, ये सेम होगा, तो क्या हो गया थ्री इज टू वन का रेशियो हो गया तुम्हारा, तो क्या हो गया ये 75% हो गया, वो 25% हो गया। ये 25% क्या हो जाएगा, राउंड होगा लेकिन येलो हो जाएगा, बाकी क्या होगा राउंड एंड ग्रीन होगा। तो ये देख लो आंसर आपका, एक एक नंबर इसमें देगा आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, the electronic configuration of some element is given in the table below. थोड़ा ध्यान से देखना बेटा ये क्वेश्चन, इसमें बराबर रहता है क्वेश्चन, ध्यान से देखो। ये एलिमेंट P है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखो 288 है। ऐसा नहीं लग रहा है कि ये इनर्ट है आर्गन, ऐसे लिखना नहीं है तुमको। Q का देखो 2881 है, यानी एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, ये मेटल हो जाएगा, नहीं लग रहा है पोटासियम के जैसे। आर को देखो, इसको दो इलेक्ट्रॉन की कमी है। फिर देखो एस को देखो 25, इसको तीन इलेक्ट्रॉन की कमी है। फिर इस टी को देखो, इसको दो इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। यू को देखो, इसको एक इलेक्ट्रॉन कम है। अब देखो क्वेश्चन क्या पूछता है इसमें, ध्यान से देखो। Identify any two pairs of the element that will react to form compound by a transfer of electron. ध्यान से देखो, यानी इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड आपको बनाना है, तो कौन से इसमें से एलिमेंट इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड बनाएगा। ध्यान से देखो, एक Q है, कम चाहिए तो देखो ये आर से भी हो सकता है, तो देखो एक क्या हो जाएगा तुम्हारा क्यू एंड आर। देखो ना क्यू को एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, आर को देख लो दो इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो क्यू आर हो सकता है। दूसरा देखो ये क्यू है, यू को देखो इसको एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, इसको एक है, तो ये तुम्हारा क्यू एंड यू के साथ भी हो सकता है। बनाने के लिए देखो ना ये टी और एस से भी बना सकते हो, पी से कोई नहीं बनेगा क्योंकि इसका ऑक्टेट पूरा है। तो आपको दो ही पूछा था, देखो क्या आंसर है, Q and R, Q and U, एक एक नंबर का क्वेश्चन है। दूसरा देखो कहता है write the molecular formula of the compound formed by the pair of element identified in A. तो आप ये दो आइडेंटिफाइड किए, यहां पर हम तीन भी कर सकते थे, चार भी हो सकता है, बन सकता है कंपाउंड, लेकिन दो ही आपको करना था। तो अब इसका फार्मूला क्या होगा, क्यू वन आर। तो ध्यान से देखो क्यू का क्या है एक, तो ये क्यू पर एक वैलेंसी है, आर को देखो दो की कमी है, तो इसको उल्टा सीधो माइनस प्लस का यहां वैल्यू नहीं होता है, तो क्या हो जाएगा क्यू टू आर, इसका फार्मूला हो जाएगा। आया समझ में? उसी तरीके से देखो क्यू एंड यू का है, तो क्यू का देखो एक है और यू को देखो एक है, तो देखो तो ये भी एक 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 कैंसिल हो गया, जिसका फार्मूला क्या हो जाएगा क्यू। आया मेरी बात समझ में? बोलो, किसी को कोई दिक्कत है? जल्दी बोलो, ये समझे कि नहीं, बहुत जरूरी है क्वेश्चन ये। ये देखो क्यू टू आर और क्यू, देखो हाफ मार्क्स हाफ मार्क्स हो गया तुमको, उधर दो मार्क्स था, ये हो गया तुम्हारा। दस क्वेश्चन में आ जाओ। देखो कहता है metal A is use used in the thermite process as a reducing agent. When A is heated with oxygen, it gives an oxide B, which is amphoteric in nature. Identify A and B. Illustrate with the help of chemical equation the reaction of B with HCl and NaOH respectively. देख लो ये, ये मेटल नॉन मेटल से है, देखो घुमा के पूछा है, इसमें एम्फोट्रिक ऑक्साइड भी आ जाता है और सबसे भी भी आई है what is the amphoteric oxide, give two example, याद करो पढ़े होगे, aluminium oxide and zinc oxide. Thermite process भी पढ़े हो, रिडक्शन में आपका थर्माइट प्रोसेस का यूज वेल्डिंग में भी होता है, रेलवे ट्रैक को। तो क्या होगा यहां पर देख लो क्या कहता है, metal A is used in the thermite process as reducing agent, तो सिंपली अल्युमिनियम हो जाएगा ना, तो देख लो ए का आंसर अल्युमिनियम है। When A is heated with oxygen it give an oxide B, क्या देगा? अल्युमिनियम ऑक्साइड देगा। तो क्या फॉर्मूला हो जाएगा? ये A L two O three, ये थोड़ा सा नीचे कर लेना बेटा, देख लो हाफ। अब यहां पर देखो वो जो एम्फेक्ट्रिक ऑक्साइड है तो वो दोनों बिहेव करता है एसिड के जैसे भी और बेस, तो दोनों देखो रिएक्शन कराया है। देखो एक ये बेस से कराया, ये एसिड से कराया, तो ये फॉर ये देखो ये एक एक नंबर, तीन नंबर का क्वेश्चन। जनरली केमिकल इक्वेशन जो होता है वो एक एक नंबर का रहता है। अगर कोई केमिकल नेम पूछता है या फॉर्मूला पूछता है तो हाफ हाफ मार्क्स का आता है, either the name of the compound और the formula of the compound, तो हाफ हाफ मार्क्स होगा बेटा। देख लो ये हाफ हाफ एक एक, टोटल कितना हो गया तीन। यहां देखो given below are some disorder noticed in the some patient, it could it be due to malfunctioning of which part of the brain. Brain का स्ट्रक्चर पढ़े हो, control and coordination, control and coordination में ब्रेन का तीन पार्ट होता है। सबसे ऊपर fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain का जो मेजर रोल होता है वो वॉलेंट्री एक्शन जो आपके विल पावर में है। हैंड ब्रेन का सबसे लास्ट पोर्शन मेडुला ऑब्लोंगेटा, जितना इनवॉलेंट्री होता है फंक्शन, वही पर यह क्वेश्चन है तुम्हारा। तो देखो क्या कहता है, loss of sensation of feeling full, lowered ability to the salivate, माने सलाइवेशन नहीं हो रहा, सलाइवा का फॉर्मेशन नहीं हुआ, difficulty in maintaining the posture and balance in the body. देख लो ये loss of sensation of feeling full, ये देखो फोर ब्रेन हमने क्या बोला, ये वॉलेंट्री है तुम्हारा। ये देखो ये बी जो है लोअर एबिलिटी, ये इनवॉलेंट्री एक्शन है, ये आप नहीं कर सकते हो। जैसे भोजन आता है तो सलाइवेशन शुरू हो जाता है, तो ये कौन कंट्रोल करता है तुम्हारा मेडुला। तो देखो मेडुला इन हैंड ब्रेन। और ये जो पॉस्चर जो होता है तुम्हारा, तो हैंड ब्रेन का ही पार्ट होता है सेरिबेलम, और फोर ब्रेन में मेन जो होता है वो सेरिब्रम होता है आपका। तो ये इतना फंक्शन जो है फोर ब्रेन का क्या फंक्शन है, मिड ब्रेन क्या होता है, sight and hearing, hand brain में इनवॉलेंट्री एक्शन, और ये देखो सेरिबेलम है, उसी में पढ़ोगे एक पोन्स होता है, that is the centre of the respiration. ये देखो ये न्यूमेरिकल आ गया, A 4 cm tall object is placed perpendicular to the principal axis of a convex lens of focal length 20 cm. The distance of the object from the lens is 15 cm. Find the nature, position and the size of the image formed. एक न्यूमेरिकल रहता है। न्यूमेरिकल का देखो बनाने का तरीका क्या होता है, सिर्फ आप आंसर सही लिख देते हो तो ऐसा नहीं है कि फुल मार्क्स आ जाएगा, फ्रैक्शन में मार्क्स होता है। देखो कैसे इसको करोगे, ध्यान से देखना। सबसे पहले जब भी न्यूमेरिकल आवे तो गिवन निकालो, उसमें क्या क्या है, उसके बाद उसका फार्मूला, हाफ मार्क्स यहां पर आ गया। कैलकुलेशन पे क्या होता है तुम्हारा, उसमें भी फ्रैक्शन होता है। अगर आप सपोज करो आंसर सही निकाले हो लेकिन उसका यूनिट अगर गलत कर दिए तो हाफ मार्क्स आपका काट लेगा। तो देखो कैसे है, ये देखो, ये गिवन में देखो क्या हम किए हैं, ये यू आपका minus fifteen C M, focal length minus twenty C M, आपको भी निकालना है। अब यूजिंग लेंस फार्मूला देखो, one by V minus one by U equal to one by, इतने में हाफ मार्क्स आ गया आपको। मत बनाओ न्यूमेरिकल। अब फार्मूला देख लो, अब फार्मूला पर उसको बैठाओ तो one by V minus one by देखो minus fifteen, one by twenty, फिर इसको वन बाई we इधर करोगे देखो minus one by twenty plus one by fifteen, इसका एलसीएम निकालो तो one by V equal to हो जाएगा माइनस वन बाई सिक्सटी। अब देख लो तो we equal to हो गया माइनस सिक्सटी सी एम, देख लो हाफ मार्क्स यहां आ गया। अब देख लो वो इमेज का साइज निकालना है, पढ़े हो magnification M is equal to होता है एच आई बटा H O is equal to V by U, half marks यहां दे दिया। जैसे ही फार्मूला लिखोगे हाफ मार्क्स तो एच आई is equal to देखो सिक्सटीन सी एम हो गया, हाफ मार्क्स यहां आ गया। अब उसका नेचर लिखना था तुम्हारा, देखो image formed is virtual, erect और मैग्नीफाइड, इसमें से कोई दो ही लिखना है तुमको, आइदर लिखो वर्चुअल, इरेक्ट और मैग्नीफाइड। तो एक नंबर यहां आ गया, टोटल कितना हो गया देख लो, दो एक तीन नंबर हो गया आपका। तो ये आपका सीबीएसई में, लेकिन फ्रैक्शन में क्या होता है, कैलकुलेशन पे तुम्हारा एक मार्क्स होता है, ये ध्यान देना।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, a metal X is obtained from its chloride salt by exposure to sunlight. In which section of the reactivity series of the metal, top, middle, bottom, is it likely to be placed? Justify your answer. अब देख लो यहां पर कहता है कि metal X is obtained from its chloride salt by exposure to sunlight. अब यहां पर एक्सपोजर टू सनलाइट करोगे तो जनरली देखोगे वो फिल्म में निगेटिव में डेवलप होता है, ये AgCl2। तो ये Ag क्या है तुम्हारा, जिसे रिएक्टिविटी सीरीज पढ़े हो, सबसे ऊपर वाले को टॉप, बीच वाले को मिडिल, नीचे वाले को बॉटम कहा जाता है। माने वेरी उसका रिएक्टिविटी बहुत ही लिस्ट होता है, सबसे ऊपर वाला हाईली रिएक्टिव होता है। अब यहां पर सोडियम क्लोराइड नहीं दे सकते हो, क्योंकि सोडियम क्लोराइड को जो है वो तो हाईली रिएक्टिव होता है ना, तो वो सनलाइट के एक्सपोज से वो क्या होगा, डिकम्पोज नहीं करेगा आपका। मेरी बात समझ रहे हो? तो ये देखो, ये क्योंकि रिएक्टिविटी सीरीज में हाइड्रोजन से नीचे जो भी मेटल होता है वो लिस्ट रिएक्टिव होता है और उसको बॉटम सेक्शन में रखा जाता है। अब देखो कहता है identify the type of reaction the chloride salt of metal X undergoes on exposure to sunlight. अब देखो पहला इसमें क्या पूछा है क्वेश्चन, देखो ए में, in which section of the reactivity series of metal, किस में रखे हो, टॉप, मिडिल या बॉटम, तो क्या हो जाएगा एट बॉटम, एक नंबर यहां आ गया। दूसरा देखो क्या कहता है, metal at the bottom are the least reactive. Generally क्या होता है, जो तुम्हारा लिस्ट रिएक्टिव हो, होता है तो वो फ्रीली स्टेट में ही पाया जाता है। जैसे तुम्हारा गोल्ड हो गया, एयू हो गया, कॉपर भी उसी कैटेगरी में आता है, एचजी भी उसी कैटेगरी में आता है। और ये अगर किसी के साथ अगर कंपाउंड भी बनाता है ना तो वो अनस्टेबल होता है, थोड़ा सा भी मजबूरी में ना बनाया है, उस नॉन मेटल को कोई नहीं मिल रहा था तो मजबूरी में कर लिया। कभी कभी क्या होता है, किसी किसी लेडीज को नहीं कोई मिलता है अच्छा वर, तो प्रोटेक्शन के लिए किसी से शादी कर लेता है, तो मजबूरी है ना। जैसे ही उसको थोड़ा सा कुछ मिलेगा वो क्या करेगा, छोड़ देगा। तो वही यहां पर देखो कहता है क्या, occur in free state, compounds are unstable and easily converted into metal. ये इसमें पड़े होंगे, वो जो बॉटम में होता है तो उसके रिडक्शन के लिए क्या होता है, हीट एलोन होता है तुम्हारा, heat he act as a reducing agent.
और इससे क्या कहता है, identify the type of reaction, क्या हो गया, फोटोलाइटिक डिकम्पोजिशन, या सिंपल वे में कह सकते हो फोटोलाइसिस, पढ़े हो डिकम्पोजिशन रिएक्शन तीन तरह का होता है तुम्हारा, थर्मल डिकम्पोजिशन, फोटो डिकम्पोजिशन और इलेक्ट्रोलाइसिस जो बोलते हो इलेक्ट्रो डिकम्पोजिशन। अब आ जाओ Long answer question, देखो 5 मार्क्स का, फिर यहां पर थोड़ा सा ध्यान देना, 5 मार्क्स का क्वेश्चन का मतलब क्या होता है, ये यहां पे कहता है 80 टू 120 वर्ड्स, मतलब या तो आंसर 5 लाइन में होगा या 10 लाइन में होगा। अगर ऐसे अगर देखोगे तो हाफ पेज, अगर उसमें डायग्राम दे दिया है तो हमेशा 5 नंबर में जब डायग्राम पूछे तो 3 नंबर का डायग्राम हो जाता है, 1 नंबर डायग्राम पर और 2 नंबर लेवलिंग पर है। मैं बार बार बोल रहा हूं, लेवलिंग भी जो करता है, बहुत बच्चा क्या करता है, इतना ना लेवलिंग कर देता है कि सब घौच पोच हो जाता है। मिनिमम 4 मेन मेन पार्ट्स को लेवलिंग करना है आपको, 4 करो तो भी 2 नंबर देगा, 6 करो तो भी 2 नंबर देगा। तो मेन मेन पार्ट का लेवलिंग करना है आपको। और डायग्राम का मतलब हमेशा ये याद रखना, डायग्राम का मतलब क्या होता है, ये नहीं है कि जो आपके एनसीईआरटी में डायग्राम है वही होना चाहिए, वो तो स्कैन किया हुआ है। डायग्राम का मतलब उसको सिंप्लीफाई करो, आपका जो पार्ट्स है उसका लेवल, पोजीशन सही है कि नहीं है, कि हाँ इसके ये, इसके ऊपर ये होगा, इसके ऊपर ये होगा, साइड में ये होगा, इस साइड में ये होगा, वो पोजीशन सही आना चाहिए। डायग्राम हो गया। जैसे हार्ट का डायग्राम आपके बुक में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, नेफ्रॉन का डायग्राम बनाते हो थोड़ा देखोगे एनसीईआरटी में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट, उसको सिंप्लीफाई कर लो ना। आप देखो एक्सक्रीशन चैप्टर देखो मेरा निकाल के सिंप्लीफाई डायग्राम बताएं, हार्ट का भी बताएं, तो देख लो। लॉन्ग आंसर में देखो हम यहां पर थोड़ा सा केमिस्ट्री से जो क्वेश्चन आता है इस टाइप का एक ना एक क्वेश्चन रहता है, इसलिए वो जो जो क्वेश्चन जिस पूछता है उस टाइप का हम उसको दोनों दिए हैं एग्जाम्पल में, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना। देखो यहां पर क्या कहता है बेटा, an organic compound P is an constituent of the wines. आप देखो एनसीईआरटी में जैसी वाइन की चर्चा करते हो तो एक ही वो चीज आता है, इथेनॉल, यानी C H three, sorry C two H five O H. अब तो ये कंफाइंड हो गया, पी क्या है। अब देखो क्या कहता है, on reacting with the acidified K R two C R two O seven, potassium dichromate इसको कहा जाता है। पढ़े हो ऑक्सीडेशन में दो कैटलिस्ट होता है, एक पोटासियम परमैंगनेट होता है के एम एन ओ फोर और दूसरा K two C R two O seven. तो क्या होता है, अल्कोहल का अगर ऑक्सीडेशन कराओगे तो वो क्या बन जाएगा, एसिड बन जाएगा। तो जितने नंबर ऑफ कार्बन का अल्कोहल लोगे उतने ही नंबर ऑफ कार्बन का क्या बनेगा, एसिड बनेगा। तो वही यहां पर देखो क्या करता है, on reacting with the acidified K R to form an another compound Q. तो आपको यही सिर्फ पढ़ना है इथेनॉल, तो दो, दो कार्बन नंबर है तो दो न, कम नंबर का कार्बन क्या बन जाएगा, इथेनोइक एसिड। देखो कैसे आंसर लिखोगे, तो ये क्या हो गया तुम्हारा, देखो ये क्यू हो गया। अब देखो क्या कहता है, when a piece of sodium is added to Q, a gas R evolve which burns with a pop sound. देखो सब आदमी पढ़े पॉप साउंड क्या होता है, हाइड्रोजन गैस का। और एक पढ़ोगे क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड का होता है, हम भुला रहे हैं वैसा पे क्या बोलते हैं, होगा वो क्वेश्चन देख लेना। तो पॉप साउंड का मतलब हो जाता है हाइड्रोजन। देखो when burning matches is brought near it, pop hydrogen gas क्या हो गया, हाईली इनफ्लेमेबल होता है। तो अब तो Q a gas R evolve which burn with, देखो अब देख लो क्या होता है, इस इथेनोइक एसिड को इस C H three C O H देख लो, इसको अगर आप सोडियम देखो रिएक्ट कराओगे क्या होता है, ये C H three C O O N A बन जाता है, अब प्लस एच टू, यही आर है गैस, हाइड्रोजन गैस। तो ये क्या बन गया बेटा, ईस्टर बन गया, सोडियम इथनोएट हो गया तुम्हारा। अब देखो क्वेश्चन पूछता है, give the chemical name of the compound P. अब आंसर दो, क्या हो जाएगा, केमिकल नेम पूछा है, इथेनॉल, एक नंबर यहां आ गया तुम्हारा। दूसरा देखो क्या कहता है, mention another use of the compound P apart from the use mentioned in the question. माने वाइन के अलावा और क्या क्या यूज है यार, ये तो सॉल्वेंट होता है, इंडस्ट्रियल इंग्रेडिएंट में होता है, तुम्हारा कफ सिरप बनता है, बहुत सा इसका यूज है, गुड सॉल्वेंट इसको कहा जाता है। वाइन नहीं देना है तुमको, तो देखो क्या लिखे हैं, ingredient of cough syrup, medicine में यूज होता है, इतना लंबा नहीं लिखता है तो लिख लो use as a medicine. Industry में भी इसका यूज होता है, लेबोरेटरी में इसका यूज होता है।
स्लाइड उलाइड जो टिश्यू का प्रिपेयर, वहां लेबोरेटरी में बहुत ही यूज है इसका, इसलिए गवर्नमेंट इसको बैन नहीं ना कर सकता है बेटा। अब देखो क्या कहता है, देखो क्या कहता है, give an balanced equation to depict the reaction of Q with sodium. Q बोले तो क्या था, इथेनोइक एसिड को सोडियम से, तो देख लो क्या है, ओ सॉरी पहला है देखो ये illustrate with the help of chemical equation the conversion of P into the Q. The P the देखो ये इथ, इथेनॉल एसिडिफाइड पोटासियम डाइक्रोमेट के प्रेजेंस में क्या बन गया, ये क्यू बन गया तुम्हारा इथेनोइक एसिड। एक नंबर। सी, सी क्या पूछे हुआ है, हाँ ये डी देखो, give a balance equation to depict the reaction, वो रिएक्शन आपको लिखना था। तो देखो यहां पर ये देखो सोडियम के प्रेजेंस में देखो ये सोडियम इथेनोएट और ये हाइड्रोजन are बन गया तुम्हारा। ई कहता है what happens when P is heated with conc H two S O four at forty four three K, write the chemical equation. Ethanoic, ये इथेनॉल का प्रॉपर्टी में है डिहाइड्रोजिनेशन, क्या होता है, इथीन का फॉर्मेशन होता है। देखो ये सी टू एच फाइव, ये थोड़ा सा थी कर लेना, ये टू नीचे होगा, ये फाइव नीचे होगा बेटा। कॉन्क देखो ये भी टू नीचे, ये फोर नीचे होगा। देखो ये C two H four plus H two O, ये टू नीचे, ये एकदम रट लेना इक्वेशन बराबर पूछता है। तो इस टाइप का एक क्वेश्चन आता है। तो जब भी क्वेश्चन पढ़ो तो वहीं पर थोड़ा सा रफ कर लो कि ये क्या होगा, ये क्या होगा, क्योंकि अगर वाइन की बात आती है आपके कार्बन कंपाउंड में तो इथेनॉल, परफ्यूम की बात आती है तो एस्टर, वो भी देखो एक उस पर भी क्वेश्चन है। देखो क्या कहता है, an organic compound X is a liquid at room temperature, it is also a very good solvent and has the molecular formula C two X O six. इसको तोड़ो तो क्या होगा, सी टू एच सिक्स, क्योंकि ओ एक ही है। तो ध्यान से देखो आप फंक्शनल ग्रुप पर हो, एक ओ वाला दो ही कंपाउंड होता है, या तो कीटोन होता है या एल्डिहाइड होता है या अल्कोहल होता है। लेकिन अगर तोड़ोगे ना कीटोन बन रहा है ना एल्डिहाइड बन रहा है, सी टू एच सिक्स, तो तोड़ो तो देखो तो ये C two H five O H हो रहा है। क्या किया है, इस H को यहां पर जोड़ दिया है, तो C two H six O. अब कन्फाइंड हुए, ये क्या है, इथेनॉल है ये। Upon oxidation X give Y, देखो अभी वही ऊपर पर है ऑक्सीडेशन Y, क्या दे दिया, ethanoic acid. Y release a gas W, देख लो विथ ब्रिस्क इफरविसेंस। देख लो ये वर्ड जैसे ही आवे ब्रिस्क इफरविसेंस, समझ जाओ क्या, carbon dioxide. On reacting with sodium hydrogen carbonate, दो रिएक्शन आपको उसमें पढ़ना है, एक सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ, एक सोडियम कार्बोनेट के साथ इथ-, इथेनोइक एसिड का रिएक्शन। दोनों में एच टू ओ और सी ओ टू का फॉर्मेशन होता है, और जहां भी सी ओ टू बनेगा तब ब्रिस्क इफरविसेंस। तो जैसे ही ये वर्ड आपके टेन में किसी क्वेश्चन में ब्रिस्क इफरविसेंस आवे, समझ जाना ससुरा कार्बन डाइऑक्साइड है। पॉप, मेटल नॉन मेटल में पॉप साउंड कहीं पर नहीं चर्चा किया है, कार्बन कंपाउंड में आपका तो हाइड्रोजन गैस अगर बर्न कराओगे तब देख लो क्या कहता है, X react with Y in the presence of conc H2SO4 to give another compound Z which has a pleasant smell Z. Pleasant smell जैसे ही आ गया, इसका मतलब क्या हो गया, एस्टर का फॉर्मेशन हो गया, और इस प्रोसेस को कहा जाता है एस्ट्रिफिकेशन। देखो आंसर कैसे इसको लिखोगे, ध्यान से देखो क्या कहता है, give the chemical name and chemical formula of Y, how will you test for the gas W. देख लो, depict the formation of Y and Z using chemical equation, name the reaction of formation of the Z, give any one use of the Z. तो देख लो, give the chemical name and chemical formula of the Y. देख लो क्या था Y, इथेनोइक एसिड, और उसका फार्मूला क्या हो गया, देखो ये देखो यहां पर क्या होगा, C होगा बेटा, इसको ऐसे पढ़ो, C H three C O H, देखो ये यहां पर एच सी छूट गया था, हाफ हाफ मार्क्स आ गया। बी में देखो, how will you test for the gas W. देखो the gas evolve W turns lime water milky, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड क्या होता है, लाइम वाटर को मिल्की में कन्वर्ट कर देता है, ये रिस्पायरेशन में एक्टिविटी में पढ़े हो। फिर सी देखो, depict the formation of Y and Z using chemical equation. तो देख लो वही ऑक्सीडेशन आपको कराना है, देखो ये एक्स है, ये वाई का फॉर्मेशन हो गया, इसमें वाई और जेड दोनों पूछा है, तो जेड देख लो, ये है आपका, ये इथेनॉल को इथेनोइक एसिड से रिएक्ट कराओ in presence of the sulphuric acid, क्या बन जाएगा? देखो इसका नाम बोलो तो कोई आदमी, ईस्टर तो है ही है, क्या होगा? इथाइल, दो कार्बन है, इथनोएट और एच टू ओ हो गया। अब देखो डी कहता है name the reaction of the form, सिर्फ नेम देना, क्या होगा? एस्ट्रिफिकेशन, हाफ मार्क्स। अब कहता है give any one use of the Z, देखो परफ्यूम्स या कॉस्मेटिक्स, इसमें से एक ही देना है, ऑब्लिक दिए हुए हाफ मार्क्स। इस तरीके से देखो कितना छोटा आंसर आता है, पांच नंबर तुमको मिल गया। आगे बढ़ो, ये देखो बायोलॉजी में आ जाओ, फिर कहता है flow of energy in a food chain is unidirectional, justify the statement. दूसरा उसमें जुड़े हुआ in a cross between the pea plants having round green seed and wrinkled yellow seeds, what progeny is expected in F one and F two generation. अब ध्यान से देखना, पहले पहले तो ये flow of energy in food chain पढ़े, आप सब आदमी पढ़े फूड चेन। जब भी फूड चेन शुरू होता है तो प्लांट से ही शुरू होगा, तो इसी को क्या बोलते हो? ऑटोट्रॉफ। अब देखो फूड चेन क्या होता है, ऑटोट्रॉफ से कहां जाएगा? हर्बीवोरस, हर्बीवोरस से कहां जाएगा? कार्निवोरस। ये देखो ये जो एनर्जी फूड के रूप में जो ट्रांसफर होता है, तो प्लांट देखो ऑटोट्रॉफ क्यों बोलते हो? क्योंकि अपना ही भोजन खुद बनाता है। ये जो एनर्जी जो लेता है तुम्हारा, ये कहां से लेता है? सन से। क्या हो गया ये? सन। अब ध्यान से थोड़ा सा देखना यहां पर हम क्या बोल रहे हैं। प्लांट में जो क्लोरोफिल होता है, तो वही क्लोरोफिल क्या करता है? That trap the energy. तो ये क्लोरोफिल सिर्फ उसी एनर्जी को ट्रैप करता है which are radiated from the sun. जो फ्रेश सन से निकलता है सिर्फ उसी को एक्सेप्ट करेगा, क्योंकि अब ऐसा नहीं को इस अर्थ पे तो सब एनर्जी किसका, ultimate source of the energy तुम्हारा सोलर सन ही है। ये सिर्फ वही एनर्जी ट्रैप करेगा जो सन से रेडिएट होता है डायरेक्टली, इनडायरेक्टली ये नहीं लेगा। अब ये देख लो, ये सोलर एनर्जी यहां आया, प्लांट ट्रैप किया, फूड में स्टोर कर दिया। अब यहां से एनर्जी हर्बीवोरस में, अब क्या होता है, सब आदमी पढ़े हो टेन परसेंट लॉ, क्या होगा, ये प्लांट जितना एनर्जी स्टोर कन्वर्ट किया है उसका 90% ये अपने यूज करता है, 10% ही हर्बीवोरस को देगा। तो ये 90% एनर्जी तो यूज किया ना, तो लॉस्ट होगा ना, तो ये कम्युनिटी हीट के रूप में लॉस होता है, एटमॉस्फेयर में चला जाता है। तो ये जो लॉस एनर्जी है never return into the food chain, क्योंकि प्लांट इसको ट्रैप ही नहीं करेगा, ये एटमॉस्फेयर में ही रह जाएगा। फिर देख लो ये हर्बीवोरस पे जो 10% आया तो इस 10% का 90% ये यूज करेगा, 10% आगे देगा। तो ये यूज करके जब फिर लॉस होगा तो वो कम्युनिटी हीट में हो जाएगा, एटमॉस्फेयर में, तो वो फिर बैक नहीं जाएगा, या वो एटमॉस्फेयर में जाएगा तो प्लांट नहीं ट्रैप करेगा। प्लांट जब भी ट्रैप करेगा तो कहां, सिर्फ सन से जो एनर्जी आता है। फिर यहां देखो कार्निवोरस पे आया, फिर उसी तरीके से ये 90% और 10% टॉप कार्निवोरस को देगा। तो यहां पर देख लो क्या होता है कि ये जो सोलर एनर्जी जो देख रहे हैं एकदम यूनिडायरेक्शनल है। जैसे जैसे बढ़ते जाते हो फूड चेन में प्रोग्रेसिव तरफ, तो ये नहीं होगा कि बैक मारेगा ये एनर्जी आया। तो वही पूछा है इसमें कि जस्टिफाई करने के लिए। अब देखो क्या कहता है, energy trap by autotroph only radiated from the sun, माने वो ऑटोट्रॉफ सिर्फ कौन एनर्जी को ट्रैप करेगा, which are radiated from the sun, यानी फ्रेश। दूसरा देखो उसमें जोड़ा है, energy which passes to the herbivorous does not come back to the autotroph. मेरी बात समझ रहे हो? ये वन वे चलता है। हो गया तुम्हारा, एक नंबर वहां देगा, एक नंबर यहां आवेगा, यानी ये 2 मार्क्स का ही तुम्हारा क्या हो गया, एक क्वेश्चन। अब आ जाओ बी में देख लो। अब देख लो यहां पर ये in a cross between the pea plants having round green seed and, देखो ये डाई हाइब्रिड क्रॉस है। बहुत बच्चा यहां पर कंफ्यूज रहता है। डाई हाइब्रिड क्रॉस कराने का पर्पस ये था, मैंने यहां पर दो ट्रेट लेके चला। पहला जो मोनो हाइब्रिड था जिसके आधार पे उसने 3 लॉ निकाला, law of dominance, law of segregation, और तीसरा जो था लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। तो वो ये डाई हाइब्रिड क्रॉस पे लाया। लेकिन रेशियो वही होगा जो आप मोनो हाइब्रिड में पढ़े हो कि एफ वन जनरेशन में सारा डोमिनेंट होगा, हेट्रोजाइगस होगा। एफ टू जनरेशन में क्या होगा, थ्री इस टू वन का रेशियो आवेगा, फिनोटिपिक जीनोटिप लोगे तो one is to two is to one का आवेगा। अब यहां पर देख लो, आप अगर ट्रेट बढ़ाओगे तो क्या होगा, रेशियो भी बढ़ेगा। वहां क्या किए थे आप, सिर्फ लिए थे टॉल और ड्वार्फ, तो इसको कैपिटल टी कैपिटल टी, ये स्मॉल टी स्मॉल टी, इसमें एक जीन किसका है जिसको मेंडल फैक्टर कहा था, मदर का एक फादर का। अब गैमिट बनेगा तो ये देखो टी टी, ये गैमिट बनाओगे तो देखो ये टी टी। अब ये क्रॉस कराओ फर्टिलाइज, देखो ये इससे करेगा, ये इससे करेगा, ये इससे करेगा, देख लो ये टी टी, ये टी टी, देख लो। अब ये एफ वन जनरेशन हो गया। अब यहां पर देख लो, जब इसको इस सीड को ग्रोन कराया तो मेंडल क्या देखता है, सब लंबा है, टॉल है। लेकिन देख लो जब जीनोटाइप देखता है तो देखो सेम नहीं ना है, तो ये हेट्रोजाइगस हो गया, सब हेट्रो है। यहां देखो ये होमोजाइगस है, ये भी होमोजाइगस है, लेकिन यहां पर टॉल होमोजाइगस है डोमिनेंट, और ये होमोजाइगस है रिसेसिव, यहां पर हेट्रोजाइगस है। फिर अब देख लो इसी दो को क्या किया, सेल्फ पोलिनेशन होने दिया, तो ये एफ टू जनरेशन में गया। तो ये देखो ये टी टी, ये टी टी, अब देखो गैमिट बनाओ, ये टी, ये टी, इसको मिटा दे बेटा, ध्यान से देखो यहां पर। अब देखो क्या होगा, क्या होगा देखो टी टी, ये देखो ये हो गया इसका F two generation, second generation हो गया। अब देख लो जब यहां पे इस सारे सीड को ग्रोन कराया तो फिनोटाइप जो रेशियो आ रहा था, यहां पर पेरेंट देखो हेट्रोजाइगस है, लेकिन देखो क्रॉस करने के बाद देखो कुछ होमोजाइगस बना और कुछ हेट्रोजाइगस, तो फिनोटाइप में क्या आया, थ्री इज टू वन का रेशियो आया, यानी 75% क्या हुआ टॉल और 25% क्या हुआ ड्वार्फ हो गया। लेकिन अगर जीनोटाइप लोगे तो देख लो ये एक तरह का है, ये दोनों एक तरह का, ये एक तरह का, तो one is to two is to one का रेशियो आया। ठीक है, अब मेंडल को क्या था, ये तो एक कैरेक्टर एक ट्रेट लेके चला था। अब क्या होता है किसी भी लिविंग थिंग में there are a number of the trait, तो कहता है कि ड्यूरिंग द ट्रांसमिशन जब वो कैरेक्टर ट्रांसमिट होता है पेरेंट्स से गैमेट फॉर्मेशन में, तो कहीं one trait affect the other trait, तो वो टेस्ट करने के लिए वो डाई हाइब्रिड दो कैरेक्टर को कंसीडर किया। तो वो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट क्या कहता है कि during the transmission of the character each and every character और ट्रेट ट्रांसमिट इंडिपेंडेंटली, वो किसी दूसरे पे वो कोई अथी नहीं, वो अपना अपना सब होता है, एक दूसरे को कोई इफेक्ट नहीं करता है, इसलिए उसका नाम रखा लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। जैसे मान लो सपोज करो कोई दरवाजा है, दस लड़का उसमें प्रवेश करता है, हर लड़का को कोई एक दूसरे से बाधा नहीं, अपना अपना जा रहा है आ रहा है, एक दूसरे से कोई मतलब नहीं, तो इंडिपेंडेंट हो गया, तो वही वो दिया था। तो यहां पर वही ये चीज किया है कि what progeny expected in F one F two generation, what would be the impact on the ratio of F two generation if F one progeny plants inherited a single whole gene set from each parent, give reason for your answer. हालांकि ये चीज आपको नहीं पढ़ना है। कभी-कभी क्या होता है जब गैमेट फॉर्मेशन होता है तो ये दोनों एक ही में आ जाता है बेटा और एक खाली हो जाता है। तो अब अगर ये फर्टिलाइजेशन कराओगे इससे देखो तो देखो ना डबल टी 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 हो जाएगा ऐसे, तो ये नहीं पढ़ना है तुमको। अब देखो इसका आंसर क्या लिखा है, ये देखो क्या कहता है, एफ वन जनरेशन देखो ऑल राउंड येलो देख लो, काहे ऐसा हुआ बताओ ना जल्दी से। ये राउंड जो है ये डोमिनेंट कैरेक्टर है, ये स्मॉल are जो हो गया वो व्रिंकल के लिए आ गया रिसेसिव, ये एल वाई कैपिटल देखते हो येलो, ये वाई स्मॉल क्या हो गया रिसेसिव हो गया। तो देख लो तो ऑल राउंड येलो जैसे वहां पर देखे थे ना क्या होता, ऑल टॉल हुआ था ना, तो यहां दो कैरेक्टर लिए हो ना, तो दोनों दो कैरेक्टर में कोई एक डोमिनेंट होगा एक रिसेसिव होगा। अब देखो एफ टू जनरेशन में जनरली कुछ नहीं करना, यहां पर जो रेशियो आता है nine is to three is to three is to one का, ये याद कर लेना बस। अब यहां पर थोड़ा क्लियर कर दिया, देखो round yellow nine, round green three, wrinkled yellow three, wrinkled green one, ये।
अब देखो क्या कहता है, if progeny plants inherited a single whole gene set from each parent then the ratio of nine is to three will be not be obtain. क्योंकि जब अब वो टोटल का टोटल ही आ जाएगा तो क्या होगा तुम्हारा इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहाँ हुआ? वो कैपिटल, वो मान लो कैपिटल टी स्मॉल टी को साथ ही लेके गैमिट में चला आया, तो इंडिपेंडेंट क्या हुआ? जैसे ये जो गैमिट हम बोले ये टी टी, तो ये अपना इधर आ रहा है टी, ये इधर आ रहा है, अगर साथ ही आवेगा गैमिट तो देखो ना, तो ये टी एक खाली हो जाएगा ना, तब आपका ये कहाँ ये लो रहेगा, एक्सेप्शन हो जाएगा। देखो क्या कहता है, this this is because the two characteristic R and Y would would then be linked to each other and can not be independently inherited. जब लिंक्ड हो जाएगा तब। तो ये इतना पढ़ना नहीं है, ज्यादा इस पर स्ट्रेस नहीं देना कभी कभी, क्योंकि आपके सीबीएसई के सैंपल जो एडिशनल पेपर निकाला उसमें दिया था इसलिए बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है, a person is unable to see object distinctly placed within 75 cm from his eye. ये देखो ना, 75 सीएम का मतलब समझ रहे हो, ये तो हो गया तुम्हारा लॉन्ग साइट हो गया। Name the defect of vision the person is suffering from, list its two possible cause, calculate the power of the lens needed to correct this defect. बना दोगे? इस टाइप का क्वेश्चन रहता है तुम्हारा, वो आई डिफेक्ट में दो पढ़ना है तुम्हारा, शॉर्ट साइट और लॉन्ग साइट। तो देख लो, ये तो ऐसे यहीं से unable to see object distinctly दे दिया है, देखो प्लेस्ड विद इन 75 सीएम दिया है। तो देख लो क्या कहता है, हाइपर मेट्रोपिया या लॉन्ग साइटेडनेस हो गया। क्या होता है उसमें, क्यों होता है? Curvature of eye lens decreases, ये है, तो ये क्या हो जाएगा, ऐसे हो जाता है। दूसरा देखो क्या होता है, shortening of the eye ball. C है calculate the power of the lens needed to correct the defect. देखो पावर ऑफ लेंस कैसे निकाले हो, सब आदमी जानते हो आई में यू क्या होता है, सबसे लीस्ट डिस्टेंस कितना होता है, माइनस टू फाइव सेंटीमीटर रहेगा नहीं, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। यहां पर भी देखो क्या दिया है, जहां दिया है ना वही इमेज बनेगा पचहत्तर सेंटीमीटर, तो एफ निकालना है, तो वन बाई एफ देख लो ये निकला, तो निकालोगे तो एफ आता है thirty seven point five C M, और पी पढ़े हो हंड्रेड बाई एफ निकाल दो, देख लो ये आया आपका, इतना पावर का लेंस बनेगा आपका। ये कन्वर्जिंग हो गया, ये थोड़ा अथी किया तो डाइवर्जिंग हो जाता है।
आ जाओ Case-based या डाटा बेस्ड क्वेश्चन चार मार्क्स का होता है तुम्हारा। जनरली यहाँ भी क्वेश्चन टैग ज्यादा रहता है। तो ये जो क्वेश्चन जो देख रहे हो, हालांकि ज्यादा तुम्हारा रहता है इसमें क्वेश्चन जो है ना, केस स्टडी तुम्हारा इलेक्ट्रिसिटी से भी दे देता है, उसके बाद तुम्हारा हेरिडिटी से देता है, इन्वायरमेंट से भी देता है, और सोर्स ऑफ एनर्जी है पढ़ना तुमको। नेचुरल मैनेजमेंट तो हटा दिया है इसलिए उससे रहेगा नहीं तुमको क्वेश्चन। देखो इसे कार्बन कंपाउंड से पूछता है, देखो क्या कहता है, given below a four carbon skeleton of the hydrocarbon. यहां पर देखो ये चार कार्बन का दिया है, कहता है fill in the hydrogen atom और बॉन्ड टू फॉर्म। ध्यान से देखो, इसी से तुमको एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बनाना है, दूसरा अनसैचुरेटेड। अब ध्यान से देखना, अगर सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का मतलब क्या हुआ, कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल कोवैलेंट, तो यानी ये देख लो, देख लो स्ट्रक्चर इसका, यहां भी क्या हो जाएगा, ये, ये एच देख लो, समझ रहे हो मेरी बात। एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बनाना है, तो देख लो सैचुरेटेड देखो यहां पर बना है, देख लो, समझ में आ रहा है कैसे हुआ, देखो ना, यहाँ एच हो जाएगा, यहाँ तीन एच होगा, हर कार्बन को चार लकड़ी चाहिए ना बेटा, यहाँ भी देखो तीन लकड़ी, तीन हाइड्रोजन, यहाँ भी देखो तीन लकड़ी, तो हर कार्बन का गिनो, इस कार्बन का देखो तीन एक चार, इसका देखो एक दो तीन चार, इसका देखो तीन एक चार, इसका देखो तीन एक चार। तो अगर कार्बन कार्बन के बीच में है तो सिंगल बॉन्ड, तो वो सैचुरेटेड हो जाएगा, अनसैचुरेटेड डबल या ट्रिपल, तो देख लो यहां पर क्या किया, डबल बॉन्ड। तो जैसे ही यहां पर डबल बॉन्ड दोगे तो देख लो, तो ये एक हट जाएगा, देख लो, दूसरा देखो, हाँ ठीक है, तो देख लो ये सी एच थ्री, ये सी एच टू हो गया, ये सी एच थ्री हो गया। देखो अब ये एच हट जाएगा क्योंकि डबल बॉन्ड दे दिया ना, तो देखो इस कार्बन का जोड़ो दो, ये तीन, एक ये चार हो गया ना। इस कार्बन का देखो, इसके इसके तो दो यहां है, दो हाइड्रोजन है, इसका देखो एक, आइए तीन चार, इसका देखो तीन हाइड्रोजन, एक ये, तो ये आपका एक मार्क्स यहां देगा, एक मार्क्स वहां देगा। दूसरा देखो क्या पूछा है, if the four carbon skeleton is of a straight chain alkene, draw the structure all the possible compound. ये आइसोमर्स के टाइप से क्वेश्चन पूछ दिया तुम्हारा। अब स्ट्रेट चेन है तो स्ट्रेट चेन का मतलब देखो ये, ये चार कार्बन है, तो डबल बॉन्ड स्ट्रक्चर देखो कैसे माने दो हो सकता है। अगर यहां दे देते हो डबल बॉन्ड तो देख लो इसका एक, ये एक, ये देखो तीन, आया समझ में। देखो ना इस कार्बन का दो एक चार, देखो चार। अब दूसरा पॉसिबल देखो क्या हो सकता है, यहां दे दो बेटा, तो अब इसको दो एक, ये तीन दो एक, देखो तो जोड़ लो ना, कैसे जोड़ो देखो तीन एक चार एक पांच एक छह सात आठ, पढ़े हो ना अल्कीन में कार्बन का जस्ट डबल हाइड्रोजन होता है तो आठ हो गया। यहां भी जोड़ लो तीन दो पांच एक छह दो आठ हो गया। तो वही यहां पर देखो ये लिखे हैं, देख लो, ये देख लो, ये यहां दे दिए। तो यही कहता है if four carbon skeleton is straight chain, ये स्ट्रेट नहीं था तुम्हारा alkene, draw the structure of all the possible compound, माने क्या क्या हो सकता है स्ट्रक्चर। तो ये डबल बॉन्ड ना चेंज करोगे, यहां करो या बीच में करो, अब नहीं होगा, इधर इसको इधर करते तो बताओ एक ही हो गया तुम्हारा। आ रहा है समझ में? बोलो कुछ तो बोलो, हैं आगे बढ़े। ये देखो क्या कर रहा है, Ram and Asha were a married couple, they had four children, one of these children had colour blindness, whereas the other four children did not show symptoms. Ram and Asha did not show symptom of this disease. This trait is not linked to the sex chromosome. Is the disease caused by the dominant or recessive trait? क्या कहता है देखो ना, अब देखो क्या कहता है ये राम आशा, मैं देखो कहता है not show symptom of the disease, यानी इसमें डिजीज नहीं है, लेकिन उसका जो चिल्ड्रेन हुआ उसमें से एक जो है तुम्हारा कलर ब्लाइंडनेस है, बाकी में नहीं हुआ कलर ब्लाइंडनेस। एक्चुअली क्या होता है, पर हालांकि ये भी कलर ब्लाइंडनेस का चर्चा नहीं तुम्हारा NCERT में दे दिया, पता नहीं कैसे क्वेश्चन, लेकिन थोड़ा सा समझ लो। सेक्स क्रोमोसोम देखो क्या होता है, ये एक्स एक्स, ये एक्स वाई। आप सब आदमी पढ़े हो सेक्स डिटर्मिनेशन। वाई पे जो है ना कोई जीन नहीं होता है, दो ही जीन होता है, कान का बाल देखोगे ये का, कान पे बाल जो है मर्द को ही होता है। तो यहां पे क्या होता है, जो भी जीन होता है ये एक्स पे होता है, जो भी होगा ये देखो एक्स पे होगा। फीमेल के केस में क्या होता है, कोई भी जीन है तुम्हारा ये दोनों पे होगा। ध्यान से देखो हम क्या बोल रहे हैं। अगर सपोज करो ये जीन रिसीसिव है तो रिसीसिव के लिए क्या होता है, दोनों ए ए आना चाहिए फीमेल के केस में। लेकिन मेल के केस में अगर एक भी वो रिसीसिव आ गया तो वो क्या होगा, वो कैरेक्टर वहां पर एक्सप्रेस हो जाए, क्योंकि वाई पर तो जाएगा नहीं। यही चीज पूछा है। कलर ब्लाइंडनेस क्या होता है, रिसीसिव होता है। जिसे देख लो ये एक्स, ये सी, ये सी, ये, ये फीमेल क्या होगा, कलर ब्लाइंडनेस होगा। लेकिन अगर सपोज करो ये एक्स एक्स, ये सी है, नहीं होगी कलर ब्लाइंडनेस, कैरियर होगा ये। लेकिन अगर मेल के केस में देखो, अगर ये आ गया तो ये मेल क्या हो जाएगा, कलर ब्लाइंडनेस हो जाएगा, क्योंकि रिसीसिव है ना ये। पढ़े हो ना मेंडल लॉ में, रिसीसिव के लिए क्या होता है कि दोनों एलील आना चाहिए। तो मेल के केस में तो वाई तो रखेगा नहीं, तो एक को आ जाएगा मेल में तो वो कैरेक्टर एक्सप्रेस हो जाएगा। लेकिन फीमेल में देखो दोनों एक्स एक्स पर है तो दोनों आना जरूरी है। वही क्वेश्चन यहां पर दिया है, देखो एस इट इज रिसीसिव, देख लो वो कलर क्या होता है, रिसीसिव होता है। देखो trait does not express itself in all children, it is likely to be a recessive trait. क्योंकि अब यहां पर कहता है ना कि चार चिल्ड्रेन में कुछ, कुछ ही में वो कलर ब्लाइंडनेस आया, बाकी में नहीं आया। तो क्यों नहीं आया, क्योंकि वो रिसीसिव ट्रेट था। एस इट इज एक्स लिंक तो है ही है ये। देखो क्या कहता है, since both male children received the X chromosome from the mother who is color blind, it is likely to be linked to the X chromosome. अब देख लो यहां पर राम देखो एक्स वाई है, आशा देखो ये, ये कलर ब्लाइंडनेस है। अब अगर इसको क्रॉस कराते हो, देखो पीनेट स्क्वायर बनता है चार्ट, देखो कैसे बनाओगे, देखो ये देखो ये मेल हो गया एक्स वाई, ये फीमेल, देखो कलर ब्लाइंडनेस है। अब फर्टिलाइजेशन कराओ तो देखो ये देखो क्या होगा, यहां पर फीमेल क्या हो जाएगा, कैरियर हो जाएगा, मेल क्या हो जाएगा, टोटल मेल क्या होगा तुम्हारा, कलर ब्लाइंडनेस हो जाएगा। तो वही देख लो यहां पर दिया है आपका, ये देख लो, समझ में आया? बोलो। अगर रिसीसिव में क्या होता है तुम्हारा, अगर कोई एक कैरेक्टर अगर रिसीसिव है तुम्हारा, तो रिसीसिव के लिए दोनों एलील चाहिए, और उसको एक नॉर्मल से करा देते हो ह्यूमन के केस में, तो मेल जितना होगा वो क्या होगा, वो सिम्टम उसमें आ जाएगा, फीमेल कैरियर हो जाएगा। लेकिन अब सपोज करो इसकी शादी एक नॉर्मल मेल से होता है, तो आप देखो क्या होगा, ए सॉरी नहीं ठीक तो था यार, ये देखो नॉर्मल फीमेल से है, देख लो क्या होगा, ध्यान से देखो। अब देखो यहां पर एक्स वाई एक्स वाई, ध्यान से देखो। अब एक कलर ब्लाइंड मेल है, उसको शादी आप एक नॉर्मल फीमेल से कराते हो, तो उस केस में क्या होगा, उसका जो बच्चा होगा उसमें जितने मेल होगा they does not suffer from the colour blindness, और फीमेल जो होगा वो क्या होगा, कैरियर होगा, वो शो नहीं करेगा सिम्टम, लेकिन वो कैरियर होगा। ये इतना तुमको बताना था। इसके साथ क्या करना है तुमको, डायग्राम देखो एकदम आता है, खास करके बायोलॉजी में देख लो, ये डाइजेस्टिव सिस्टम एकदम बना लेना बेटा। सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है तुम्हारा ये नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर। दूसरा देखो ये अभी तक जो ट्रेंड है ये फीमेल रिप्रोडक्टिव, पार्ट्स देख लो। और एक क्वेश्चन और हम बता रहे हैं तुम्हारा, ये पढ़े हो प्लांट में, ये डबल फर्टिलाइजेशन, ये याद कर लेना। ये देखो तीन डायग्राम तो एकदम मस्त बना लेना, और उसके साथ अगर हो सके तो हार्ट का, अगर कहोगे तो एक सेशन हम आपको डायग्राम पर एक सिंप्लीफाई करके, अरे नहीं भैया वो पूछने के लिए तो कुछ भी पूछ सकता है, रिस्पिरेटरी सिस्टम भी पूछ सकता है, अगर वो क्वेश्चन सेटर बहुत ही इजी वाला है तो न्यूरॉन का डायग्राम पूछ देगा, सबसे इजी न्यूरॉन, हाथ बना दो, ठीक है। अगर आप लोग कहोगे तो एक सेशन हम दे देंगे डायग्राम पर, लेकिन ये तीन जो है बराबर देखोगे, नेफ्रॉन और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ये बराबर पूछता है क्वेश्चन। और अगर इसी पांच नंबर में आता, अगर ये क्वेश्चन दे देता है तो इसी में क्वेश्चन टैग लगा देता है तुम्हारा, ओवुलेशन क्या होता है, कब होता है, पढ़े हो fourteenth day of MC cycle. उसके बाद तुम्हारा दूसरा इसमें पूछा फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, कहाँ होता है जल्दी बोलो, ओविडक्ट या फोलेपियन ट्यूब बोलो। इसी में एक और जोड़ देता है इम्प्लांटेशन। क्या हुआ इम्प्लांट, वो एम्ब्रियो कहाँ हो जाता है, यूटेरस में सेट हो जाता है, यहीं पर वो ग्रो करके एक चाइल्ड का रूप लेता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। बोलो और कोई दिक्कत, कुछ तो बोलो। बाय।